बस्वन परसेंट समझेगा एक और दो और आट दस्च है 16 तोटल जैड़ में कितनी परसेंट है बुलिए इस्टीन परसेंट है कितनी एस्टीन परसेंट क्या प्रॉप्रम है बताईए बाब आपका रिडार प्लियर हो गया प्रालेक्स का भी डाउट किलियर हो गया हां वान एंपिया कैसे आया तो यह जो इनकी experiments हैं बहुत जादा hypothetical experiments है और hypothetical के अलावा मतलब वो practical results है और practical results है इसलिए NCIRT कहता भी है कि read करो आपकी knowledge में होनी चाहिए बाकी इस बात का pressure मत देना कि इसको आपका exam में भी लिखना होगा आपके knowledge के लिए उसका experimental जाने को कोसित मत कीजिए ना वह बताया जाता है कि बहुत टाइम पहले हमारी जो labs है measuring lab और वगरा जो experiment है वो जो labs है उन लोगोंने कैसे मीटर हाइं किया कैसे किलोग्राम हाइं किया कैसे second हाइं किया ठीक है ना तो घब्रानी की जड़ती है उनको बगाएदर read करें doubt आने पर पूछी ज़रूर घब्रानी की जड़ती है Dimension में आपको सारी चीज़ें बता चुका हूँ Dimension की limitations वज़ेरे सब कुछ यही मैंने आपको एक error का doubt था बच्चों को तो मैंने बता दिया इसके बाद भी doubt रहता पनाक से message करिए इसके में आपको एक exercise भेजूँगा लबक सो problem की उस सो problem में आपको हर variety का problem मिलेगा पहली बाद को हर topic का मिलेगा दूसरा हर variety का उसको इत्मिनान से सौरू करिए कुछ भी उसका छूट जाए एक भी doubt रह जाए फटाक से message करिए इसको इस पूरे चैप्टर को बहुत अच्छे तयार कम लिए आप सारे formula एक copy बनाएंगे आप और copy का नाम रखेंगे formula book ठीक ना physics formula book उसमें chapter wise अभी से ही सारे formula लिखना स्टार्ट कर देंगे आप चुकि जब भी आप सवाल लगाओगे तो आपको रीट कर रहे काम आएगी ठीक ना इसलिए फ़र्मिला को ज़रूर बना लिए और उसमें आप जो है यह सारे formula नोट कर लीजिए ठीक ना और को इन उसके और फॉर्मिले को रहाई करिए अगर आ स्टार्टों का मैजमेटिकल फॉल्स ठीकर आप चाप लीजिए स्कुछ आपना होतों देखे आगे